लेट नाइट एन्बीए हम कवर करेंगे मिलवाकी बॉक्स वर्टिस प्रूपलिल नर्ड पॉइंट काच से काई इर्विंग, सेमेट, हॉलिडे, पोर बेज, माइक जेम्स, तैलर जॉंसन इर्विंग, सेमेट, हॉलिडे, फोर बेज, जिन्स ये सभी पिक्स स्मॉल लीग और गुनेड लीग के लिए बेस्ट पिक्स है तो इनको पिक्क करना है शुटिंग गाट से कॉना गटन, डॉंटे डिविस विंसेंजो दो टॉपिक्स है और एक लुबागू के ब्रॉट क्रिस मिडल्टन, ब्रूस ब्राउन एड एरिस जो अभी अच्छी फॉर्म में है पावर पावरड से ग्यानिस अंटर टोकुंपो अगर खेलता है तो इसको लेना है एस्पी और पिपी के लिए बेस्ट टिखे और ब्लैक ग्रिफिन, केविन डूरांट, ग्रीन, एलिजे जॉनसन और पीजे टॉकर बैंसे सेंटर से पॉर्टी सोथ लोपेज जो नची फॉर्म में है तो पावर एस्पी और पिपी के लिए पिप्पिप्पिश काईरी अर्विंग, जुरू फॉलिडेई, त्रिस मुडल्टन, केविन डूरांट एन येनिस अंटर टोकुंपो बैस्ट बिश है केविन डूरांट और गियानिस अंटर टोकुंपो, गियानिस नहीं केलता है तो हॉलिडेई और मिड़र टैन भी अची भी स्वंगी अब हम प्लेयर बाई प्लेयर अनलाइसिस करते हैं पॉइंट कार्ट से मिलवा की बक्स में जुरू हॉलिडे अच्छा प्लेयर है, फुल टाइम खेलेगा, इस प्लस मिनट खेलेगा अच्छी फॉर्म में हैं टीस से 47 पॉइंट इजी ली दे देगा, फॉर्बेस अभी बहुत अच्छी फॉर्म में हैं लास्ट दोनों मैटेस में अच्छा प्रफॉमेंस किया, एक में शुटिंग से 30 पॉइंट दिया और एक में 10 पॉइंट और तेरा रिबाउंड किया जेफ त्यागे को इतना चादा टाइम नहीं मिलेगा, शुटिंग आर्षे कोना गटन और डाउंटे डिविंसेंज दो टॉप पिक्स हैं गियानिस आउट होता है तो डाउंटे काद्जा परफॉमेंस राने का चैनल्स ज्यादा होगा और कॉना गटन एवरेज पॉइंट दे देगा मेड़न तनाचा परफॉमेंस करेगा, खनासिस और नवोरा को टाइम मिलेगा जर गेम वन साइड होता है तो यहां से गियानिस कहलता है तो एस्वी के लिए बेस्ट पिक, बाकि पीजे टकर को टाइम मिलेगा बाकि और किसी को इतना टाइम नहीं मिलेगा यहां से यह दोनों यह चैनल्स तीन चैनल्स में चैसे अच्छा कर रहा है और ब्रुकलिन नर्स पर पॉइंट कार्ड में टमेट स्टार्ट करता है और अची फ़रम में है टाइलर चॉंसन वन साइड हो तो अच्छा टाइम के लेगा माक जयेंच अभी आया है एरो से अभी शाइनिंग हो तो अभी ज्यादा टाइम मिलेगा इसको और गुए लुबागु को टाइम मिलने का ठीक था परकि जिम सार्डन आउट है और इस्पेंसर डिन्वीडी भी आउट है स्मॉल फारवर्ड से बुरुस ब्राउन अच्छी फॉर्म में है इसको भी आपिर कर सकते हो कि रैलिटी जादा है कि अच्छी फॉर्म में इसको भी जिक कर सकते हो बुरुस ब्राउन 20 से 30 पॉइंट का अच्छा गेम हुआ तो वह 10 से 40 सा पॉइंट देगा ब्लाइक रैफिन अच्छी फॉर्म में है इसको भी करना है कम क्रेडिट में अच्छा पॉपिक है केविन दुरान अगर टाइम लिमिट नहीं होती है तो एस्पी और एस्पी के लिए बेस्ट पीक है केविन दुरान इससे कोई नहीं है ग्यानिक भी नहीं यह है टॉपिक ग्रीन अच्छी फॉर्म है इसको टॉपिक कर सकते हो प्रॉब्लम में क्रेडिट की ही है बाकि प्लेयर सब अच्छे हैं अलिजी जॉनसन ड्रॉप मारो दुट कर दो यहां से कोई अच्छा प्रॉपिक नहीं है सब्सक्राइब किसी को ज़्यादा नहीं मिलेगा अभी मैंने दो कॉम्बो बना है जिसमें यह निसको नहीं लिया है फर्स्ट कॉम्बो में केविन डुरांट को सब्सक्राइब को प्रॉपि इसमें ग्रीन और ग्रिफिन का कॉम्बो बहाँ लोपेश जैगर दूसरे में ग्रिफिन अटाके फॉर्टिस लियाँ और सब्सक्राइब प्रॉपि इंटर्चेंट किया हूं अब मैंने दो कॉम्बो पना है जिसमें केविन डुरांट को ड्रॉप किया है पर्स्ट कॉम्बो में स्वे में ग्रीन ग्रीन से गया हूं अब कर दूसरे में माइक जियंप डॉन्टेटी विंसेंजों कि गया हूं एक और कॉम्बो आप बना सकते हूं इसमें देटन या काईरी अर्विंग को ड्रॉप करके जुरू वालीडे लिस्ट के हूं ज्यादा कॉम्बो नहीं बनाएंगे बाकी के कॉम्बो आपको सारा मैंने बता दिया है और मैं वीडियो बना रहा हूं इस स्ट्ट कि आपको बता रहूं कौन कैसा प्लेर है कैसा प्रॉप करेगा तो बाकी तिम्स आपको बनानी है चार ग्रेंड लिग तिम्स बनाया हूं और एक स्मॉल लिग तीम इस ट्रीम में आप काईरी इर्विंग अटाके जुरू वालिडे भी ले सकते हो और पोर्टिस अताके ब्रुक लोपेज भी ले सकते हो एस्पी है गियानिस और पिपी है केविन डूरांट और अगर गियानिस नहीं कहलता है तो यह और यह बेस्ट कॉम्बोज हैं इस कॉम कि यह डूरांट इडिमिन सेंजों ले सकते हो और बखी कोई हैसाब के अडिड में सेमेट हो गया माइक जेंस हो गया ऐसा फिक ले सकते हो